question है आपको ना ये diagram दिया होगा जिसमें दो wires लगा रखे होगे पहली wire है steel की दूसी wire है brass की ये length है 1.5 meter ये length है 1 meter और 4 और 6 kg तो ही है आपको ये diagram देखते हुए और young model is steel का भी given है और brass का भी given है तो यहां से आप radius भी निकाल सकते हैं और cost section area भी निकाल सकते हैं पाई-R-square question है कि आपको बताने है elongation कितनी है steel का delta L कितना है और brass का delta L कितना है ये बताओ question समझे आ गया जब आप भार लगाएंगे तो ये खिच जाएगी wire लंबी हो जाएगी steel भी लंबी होगी और brass भी लंबा होगा तो delta L दोनों का कितना question और young modelers given है तो पहले शुरू करते है steel steel की length L कितनी है original 1.5 steel की wire पे कितना भार लग रहा है force क्या लग रही है 4 और 6 कितना 10 kg लेना सिरफ 4 मत लेना हमें पता है log of motion से नीचे का weight भी लेना पड़ता है तो steel की wire को दोनों weight समालने पड़ रहे हैं तो total force क्या लेंगे 10 g मतलब 10 into 9.8 ये रहा 98 young model steel का पता है आपको तो आप इसमें y का formula लगा लेना y का जो formula होता है वो क्या होता है y का formula है force by area और delta L by L इसका recipe पोकल लेंगे तो force by area delta L by L cross multiply करेंगे तो delta L की value आएगे delta L में आपको इस question में force पता है आपको इस question में length पता है area आप निकाल लेना क्योंकि diameter of the wire पता है तो area pi r square से आ जाएगा यहां से cross section का और यहां से y की value भी steel की पता है delta L answer है और अगर same question किस के लिए करना है brass के लिए brass के लिए लेनी है one meter force के लेनी है 6g उसे नीचे का weight brass के नीचे क्या लगा हुआ है 6g यंग's modulus आपको पता है यंग's modulus के question कुछ करना में नहीं है पहला question ही है तो हमारा ठीक मुलें